हेलो दोस्तों बुड़ मॉनिंग स्वागत है आपका आपके अपने यूटूब चैनल फ्रेट वैल त्वीटर तुल में मैं हूँ आपका दोस्त तर्फुल को है आज हम डिसकुस करेंगे पावर सेक्टर के कंपनी कलपतु पावर के बारे में आप सबने इसका नाम सुना करते हैं जो बिजनस एरिया जाहने के पावर टी अंडी टी अंडी मतलब टांस्मिशन अंड डिस्ट्रिबूशन में है यह उसके लिए इंफरस्रक्टर त्यार करते हैं इंफरस्रक्टर एपीसी एसेट्स क्रियेशन्स यह इसकी वैब साइट है आप देख सकते हैं अमंग अगर हम शेयर प्राइस की बात करें तुरू पावर जो है अभी शेयर जो प्राइस चल रहा है इसका 7.31% है पिछले दो दिन से यह शेयर काफी प्रेशर में है मैं आपको चार्ट पर भी दिखाऊंगा तो अभी जो प्राइस चल रहा है 302 के आसपास का चल रहा है क्या हम यह हम सब डिसक्स करेंगे जो शेयर का 52 भी खाई है 475 का है और लो जो है 170 के आसपास का लो है जो को भी टाइम पे इस पे बनाया था अगर हम देखें तो डेली चार्ट पे जो टेक्निकली स्टोक जो है काफी बुलिश है बीकली पे देखें तो बुलिश है और मंतली पे जो कि ठीक ठाक है बहुत आर इंप्रेसिव भी नहीं कह सकते और बहुत डाउन भी नहीं है बट रेगुलर डिविडेंट यह पे करता है डिलीवरी जो हो रही है अब फिफ्टी परसेंट है कल जो हुई थी 54 परसेंट थी 3 डे की आवरेज 52 परसेंट के आसपरस है 5 डेज क अब फिफ्टी जो डिलीवरी जो होती है अच्छा स्टॉक माना जाता है उससे बट शेयर प्राइस डाउन आ रहा है तो लोगों को यह डाउट होगा कि लोग बेच रहे हैं इसके अंदर तो रीजन्स हमें पता होने क्यों बेच रहे है क्या स्पोर्ट है उसका वह हम डिस अब बताया गया है नाटे गुड टाइम टू इंवेस्ट थोड़ा सा और डाउन आने दे अब यह डाउन आज जुका है यह जो पॉइंट दिखाए गए है कल के जा परसो के टाइम के है अपडेट नहीं हुआ है क्योंकि आज भी 7% डाउन है तो इस लेवल पे यह एक दिन में अपडेट होगा तब दिखाएगा कि गो टाइम टू इंवेस्ट रैड फ्लेक्स फाउंड रैड फ्लेक् सिर्फ्टी में काम करता है ओं पावर इं स्वार इं ट्रेक्चर की कंपणी है स्माल के पक्म कंपनी है 370 इसका रैंक वंड रिसक डाउन हा है तो ल ि чистक है अल्मोस्ट अने इंडस्ट्रीके पी ही अपने इंडस्टी के जो डियंड ई है मैच करता है अगर आरो सी देखें रिटर नों कैपिले इंप्लाइट जो है ट्वंटी पॉइंट बन परसेंट का है और डिविदेंट जिल वन पॉइंट परसेंट का है इसकी अगर चार्ट पे देखें टू हंडड़ डी में के ऊपर ये काम कर रहा है अब देखेंगे प्रोज की बात करें तो प्रमोटर ने इसके अंदर शेर होल्डिंग अपनी जो लास्ट क्वाटर था उसके अंदर इंक्रीज की है वह हम नीचे देखेंगे अगर क्वाटर अगर इसे हम डिसकस करते हैं तो जून 2008 से अगर कंपेर करें सप्टमबर 2020 की जो शेल्स है 2000 से इ आसपास हो गई है अच्छा इंक्रीज हुआ है ओपियम जो होता है ओप्रेटिंग प्रोफिट मार्जन होते हैं 13% से इंक्रीज होके यह अल्मोस 13% के आसपास ही काम कर रहे थे पहले बीचे से डिप किया था जिसने 9% के आसपास अब अगें 13% के ऊपर यह काम कर रहे हैं अब देखेंगे ओवराल 13% के आसपास इंका ओपियम रहता है ओप्रेटिंग प्रोफिट जो हैं 272 क्रोड से इंक्रीज होके 380 क्रोड के आसपास पहुँच गया है अगर कुछ सालों का कंपेर करें एन्वल जो रिपोर्ट्स हैं उसको देखें तो सेल्स जो हैं 2009 में 3221 क् ओप्रेटिंग प्रोफिट मार्जन को देखें 10% से इंक्रीज होके 12% के आसपास हो गये हैं बीच में 13% भी हो गये थे बाट बारा प्रेटिंग प्रोफिट देखें 331 क्रोड से बढ़के 1543 क्रोड के आसपास होके बहुत ही इंप्रेसिव है अगर देखा जाए तो 4 गु की बात करें तो हुए है जो कि पहले 467 क्रोड के आसपास थे तो प्रोफिट भी इंक्रीज हो रहे है प्रोफिट ऑपरेटिंग प्रोफिट मार्जन भी जो है इनका स्टेबल है 13% के आसपास तो पहलें शीट में ऐसा अभी तक नजर नहीं आता है कि जो अगर डेट की बा NY 96 करके लगवाद 500 करोड के असपा सिस्पा सफारीद रिडियूस की आ है जो इंप्रेसिव है श्रफ डेट जू है झोर्य बिस रहा है यहां पर हम ठोडा सा और ठीना चाहिए बट यह जड़े-दिऊ हो रही है अगर हम पर मोटर की होल्डिंग को देखें दो पर मोटर की होल्डिंग जो है काफी स्टेबल बनी हुई थी इनिशली वट बाद में इन्होंने कुछ अपना स्टेक कम किया है सप्टमबर 2019 में अब अगें यह एंक्रीज किया है लास्ट कॉर्टर में आप हैं तो FII-DI की काफी होल्डिंग्स हैं इसके अंदर आप देखेंगे 32 तो यही दोनों होल्ड करते हैं 55 पर मोटर पब्लिक की होल्डिंग देखेंगे तो अराउंड 12 परसेंट की होल्डिंग है जो की काफी कम होल्डिंग है अब यह शेर पाइस पिछले 2-3 दिन से क्यों होना रहा है अब देखेंगे न्यूज में कलपतुर पावर शेर फाल्स 5 परसेंट और पर्चेज ओफ लेंड पार्सल इन्होंने एक लेंड पार्सल पर्चेज किया है कंपनी बॉर्ड अट इट्स मीटिंग ओन दिसम्बर 8 2020 है अप्रूव्ट कैपिटल एक्पेंडिचर इस वज़े से यह जो स्टॉक पे है थोड़ा सा प्रेशर बना हुआ है क्योंकि यह अपना केपेक्स को भडा रहे है और ऐस सच कोई रीजन नहीं है यह शोटर में यह चीज़े चलती है ऐसे टाइम पर अगर शेयर डाउन आता है और अपने स्पोर्ट लेवल पर आता है तो हमें उसे अकॉमूलेट करने की अप्रोचनिटी देखना चाहिए अब यह स्टोक जो है प्री कोविट लेवल पर अगर देखेंगे तो आप यह अलमोस्ट जो काम कर रहा था साढ़े 400 के असपास काम कर रहा था उसके बाद से यह डाउन आया तो यह 175 के असपास आया वहां से इसने अच्छा मूप दिखाया और यहां पर देखेंगे यह अच्छा स्पोर्ट बनता है 230 के असपास एक नेरो रेंज में काम कर रहा था 230 और यहां पर देखेंगे तीन बार इसने 280 के टच करने की ट्राई क चुथी बार में अच्छे वॉल्यूम्स के साथ इसने 280 को क्रोस किया और 304 के असपास गया वोल्यूम्स देख सकते हैं 6,95,000 के आसपास के बॉल्यूम्स आया इसने इसने पर ग्रोस नहीं कर पाया और अगेन 230 के असपास आता था ही तो यहां पर इसने 275-280 के जो है अच दूस्वासी के असपस एक स्पोर्ट जोन बनता है इसका अगर यहां पर आता है तो आपको बिल्कुल इसको अकॉमुलेट करना चाहिए इवन थ्री हंडड़ से भी आप इसको अकॉमुलेट करना स्टार्ट कर सकते हैं 280 के असपस अकॉमुलेट किया जा सकता है इसको जो इसके lifetime highs है यह भी इकली चार्ट है जिरोदा का जो lifetime high है वो almost 5.35 के आसपस बनते हैं अब देखिए इसे यहां lifetime high है इसका 2018 में जो सेवी के rules आये थे mid cap small cap companies के लिए उसके बाद यह share में correction होई थी क्रेक्शन होने के बाद यह share almost वही 270 के आसपस आया था यहां पर मैं अभी बता रहा हूँ यह support लेगा आप देखिए 270 के आसपस यहां पर आया था और अभी यह 275 को यह cross नहीं कर पार था अच्छे बोली में कर यहां पर cross किया उसके बाद यह 300 गया है तो यहां पर यह सकता है बीच में आपको resistance जो दिखाई देगा वह 400 के आसपस 470 के आसपस दिखाई देगा तो उसके बाद साड़े 500 भी जा सकता है तो lifetime high जो है almost आप देखेंगे जो है 544 के आसपस का इसका lifetime high नजर आता है तो downside जो इसके अंदर नजर आती है वो जैसे अभी 299 के उपर यह काम कर रहा है 299 से 270 आप पकड़ सकते हैं तो 30 रपे के आसपस का downside इसके अंदर नजर आती है और seconds अगर यह बहुत ज्यादा नीचे जाता है 230 इसके अंदर maximum नजर आती है 10-20% अगर long run के लिए आप रख रहे हो 2-3 साल के लिए तो ऐसी news के ऊपर जिनके हाथ से share निकल गया था द्वारा उस range में आ रहा है और इसे accumulate करना चाहिए target of double 600 यह easily जा सकता है अगर यह 500 आप देख सकते हैं साढ़े 500 को यह काफी बार टच करता है तो इस time यह 298-299 के आसवास चल रहा है साढ़े 500 को अगर यह तो साल में भी टच कर देता है आप देखें कि 2018 में भी इसने टच किया है अगें 2019 में टच किया है 2020 में यह अगें अब 20 नहीं तीन मिने छे मिने अगर यह निकालता भी है तब यह 500 को टच करेगा और यहां से आप देख सकते हैं कि 70-80% की आपकी रिटर्न इजली बनती है अगर यह 550 को क्रोस करता है क्योंकि यह डैट भी रिद्यूस कर रहे हैं अपना स्टेक भी प्रमोटर्व में चेंज हो रहे हैं अगर शादे 500 को क्रोस करता है तो यह 700 के लिए जा सकता है यह इसका बीकली चार्ट है तो डाउन साइड बहुत ही लिम्टिड है आज तो डाउन आया हुआ है आप देख सकते हैं इस बीक में यह अल्मोस्ट अपने पुराने लेवल्स पे आ गया है बिल्कुल अकुमुलेशन लेवल पे आई है आप इसे गोचलेशन में लगाए है द थैंक यू धन्यवाद।